इस देश के नागरिकों में समता सुतंता नियाय और बंदुता का वो अभाव है वो चीजें अभी तक हम पूरा नहीं कर पाएं और जब तक ये पूरा नहीं हो जाता है तब तक संविधान के जो मूल उद्देश हैं जो उद्देशी का है वो नहीत अर्थ है वो फलीबूत नहीं हो रहे हैं अभी पिछले प्रोना काल में जब लागडाउन प्रचंद लागडाउन प्रचंद लागव हुआ था तो हमने देखा कि हम अपने अस्टित को बचाने के लिए जो हमारे साथ ही लोग थे हमारे समाज के लोग दिली बंबई या कहा कहा मजदूर वरक बनक मैं आपकी पूरी टीम को और लखनो के जितने भी लोग हैं इस कारक्रम को प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से सहयोग करने वाले सभी लोगों का साधवाद ग्यापित करना चाहता हूँ अपने राष्टी कमेटी की तरफ से एवाजका की राष्टी कमेटी की तरफ से मैं आप सभी लोगों को केवल और केवल ये संदेन देना चाहता हूँ चुकि मिसन पर और इस कारक्रम की जो प्रासंगिक्ता है उस पर पूरी की पूरी बात हो चुकी है हमारे राश्टी महासचु जी आप सभी लोगों के समक्ष जो भी बात करना था सारी बात कर चुके हैं अब मुख्य अचिती जी भोलने वाले हैं और ऐसे में बड़ी बात जाते बात करने की कावफ्त नहीं है सिर्फ और सिर्फ मैं ये कंक्ल्यूजन के तौर पर आप सभी लोगों को पताना चाहता हूँ कि हम सभी लोग भारत के नागरिक सन उनिस सो उन्चास में 26 नॉंबर उनिस सो उन्चास को जो संकल्प लिये थे उस संकल्प को मैं आप सभी लोगों को यार दिलाना चाहता हूं और उस संकल्प को यार करके उसको पूरा करने का जो अधूरा है उसको पूरा करने का ये सही वक्त है ये मैं आप सभी लोगों को यार दिलाना चाहता हूं हम सब इने 26 नॉवंबर 1949 को बारती शंविधान सभा में अपने प्रतनिधियों के माध्यां से संकंप लिया था कि हम भारत के लोग बारत को संपूर, प्रवित, संबन, समाजवादी, पंत निर्पेक्ष, लोग कंतराप्रों गणराजी बनाने के लिए तका उसके समस्त नाग अवसर की गरिमा है, जो प्रतेश्चा और आवसर की संता है, वो उसके अतरिक्त, भारत के समस्त नागरिकों की जो व्यक्तिकत गरिमा है और राश्ट की एकता वाप्रणता सुनिश्चित करने वाली बंदता बढ़ाने के लिए इस संविधान सभा में हम सभी लोग, मतलब भारत के नागरिकों की तरफ से हमारे प्रतनिदियों ने उसको आत्मर्पित, अधनियमित और अंगिकरित किया था, मतलब क्या हुआ साथियों, 1950 में जब ये संविधान लागो हुआ, उससे पहले मनसमृती पर आधारित या धार्मिक व्योस्ता पर आधारित संविधान सं इसमें हम सभी लोग प्रत्यक वैक्ट की डिंग्निटी छुपी हुई थी, हम कहीं ल कहीं वो चीज अभी पूरा नहीं कर पा है, वो जो जिस उत देश से हमने उस दिन संकल्प लिया था, वो संकल्प अधूरा है, और जब तक वो संकल्प अधूरा रहेगा, जब तक वो प्रत्यक नागर्कों का यहां जो मान संवान है वो पूरा नहीं हो सकता है, वावशाब डाक्टर भीन राव अमभेटकर का आंधुलन तथा दिद्ध का आंधुलन जो था, वो अधूरा ही रहेगा, और उसको पूरा करने के लिए वावशाब डाक्टर अमभेटकर ने सिर करने वाला हो सके आज हम याजना करने की इस्तिति में हैं और इस इस्तिति को बदलने का वही तरीका है जो बाबाशाब डाक्टर गंबेड करने 17 सितंबर 1932 को दिलाया था ओड का अधिकार उसी ओड के अधिकार को आप याद करिए उस संकल्प को पूरा करने के लिए जो आने वाला चुनाव है 22 में हमको जो है महापुरसों के विचारधारा पर आधारिक जो राजनेतिक दल है उसका समर्कन करना है अगर हम उस संकल्प को पूरा करना चाहते हैं देश के साथ किये हुए अपने वाते को पूरा करना चाहते हैं तो 2022 में हमको उस संकल्प को पूरा करना होगा उसके लिए काम करना होगा और काम करने के लिए आपको क्या करना है साथियों इस संकल्प को पूरा करने के लिए तमाम संगठन के लोग तमाम विद्ध तरीके से पूरे देश में काम कर रहे हैं चाहे को संगतनात्मत रूप से हो चाहे पेक्टिकलत रूप से लेकिन हम समाच पर प्रभाव नहीं डाल पार रहा है हम देश पर प्रभाव नहीं डाल पार रहा है क्यों कि हम पूरे देश में या पूरे प्रदेश में एक साथ सब को समझा लेंगे मेरा ऐसा मानना है कि प्र और हर वो गयक्ति जिसने प्रतनिद्तों के अधिकार का यह समाज के अधिकार का फाइदा उठाकर कि कि लिकार है उसका इस समयधाइत तो है कि वो कि इस ने किसी एक गाउं का चयन करें और उसी आने वाले पचास साथ दिनों में काम करें हमारा काम होना चाहिए हम 20-25 और आप छोटी छोटी गणित से हम वो सारा चीज कर सकते हैं, साथियों एक विधान सभा में 400 के आजपास बूत होते हैं, और पिछले विधान सभा चुनाओं के आप रिकार्ड उठा करके देखेंगे, तो हर विधान सभा में आप देखेंगे कि 4-5 हजार की ओट मार्जिस हम हा हैं, अगर हम उस 4-5 हजार वोट को लेना चाहते हैं, तो प्रतेक बूद पर 20-25 हम को बहा देना है, अपना वोट कही आने जाने नहीं देना है, एक काम छोटा सा काम हम कर लें, तो ये काम कर सकते हैं, अंतिम बात कहते हैं, मैं अपनी बात समाब कर रहा हूं, कि अभी ये लोग दिल्ली, बंबई या कहा कहा मज़ूर वरक बन के कमा रहे थे, वहां से पैदा ही चल दिये थे, उस चीज को याद दिलाना है समाज को, और उसी समाज को ये कहना है, जिस तरीके से अपने अस्तित्त को बचाने के लिए आप पैदा लग जारों किलो मिटल की होगे, अगर वो नहीं मानते हैं, तो आप सभी लोग जो पेवेक्टू सोसाइटी है, उसके ताहत एक महिने का पेवेक्टू सोसाइटी कर देंगे, उनके पास किराया भड़ा हो जाएगा, वो अपके गाउं आएंगे, अपने गाउं आएंगे, और डाल के जाएंगे, न सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल समतावाज टीवी को वैल आइकोन दवाना ना भूने, सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए अपने चैनल समतावाज टीवी को वैल आइकोन दवाना ना भूने, सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए